आज आपके लिए हूँ काजू जो स्टेट जैसे हल्दी राम या रेस्टरेंट्स पगेरा में मिलते हैं आज वैसे ही हम एक्दम इजली घर में बनाएंगे और वो भी छटपट तो आएए देखते हैं यहां मैंने शफेद नमक और नमक काजू ले लिया हैं यहां मैंने सफेद नमक काणि नमक कंदमक का यूश किया हैं ब्लैक पीपर पाउडर अगर आपके पॉस्चिया है तो हम आगे एक कढ़ाई रखेंगे कढ़ाई का फ्लेम हम अन कर देंगे मैंने यहां देशीगी का यूज किया है अगर आपके पास देशीगी नहीं है तो आप डिफाइंड ओयल का भी यूज कर सकते हैं तुछ कढ़ाई हो गया है गरं और आपके देशीगी यहां पर आपासलिपकी तो गर लाहतेज यहां देशीगी तरफ सभी का लिप Parlament का अचना यहां हम खाएंगे तो हमारा काजू आप देख सकते हैं फ्राई हो रहा है हमें बहुत ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है जिसे की काजू का करण थोड़ा गूल्डन हो जाए हमें इसे अग्दम मीजियम फ्रेम पर प्राई करना है यह बहुत ही टेस्टी लगता है आप इसे जरूर प्राई करें तो आप देख सकते हैं कि इतना अच्छा मारा प्राई हो गया आप हमें से निकाल लेंगे इसे निकाल लिए हैं अब इसमें डालेंगे गाला नमक आधा चोटा चम्च सफेद नमक आदा चोटा चमच अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है अगर आपके पास चाट मसाला अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप इसमें रेड मिर्ची और ब्लैक पेपर पाउडर का यूज करें सकते हैं तो आप देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा रेस्टरेंड स्टाइल काजू रोस्टिक तयार है तो आइए से सर्फ करते हैं आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा हमारा रेस्टरेंड मार्किर जैशा काजी रोस्टिक पढ़्यार है यह बहुत बढ़िया है आप इसे जरूर बना पर देखें बहुत ही पसंद आने वाला अगर मुरी वीडियो पसंद आते हैं तो इसमेरी वीडियो को लाइक करें औ अु straw energía मुरी वीडियो पसंद पसंद दू आपका झाला है यह आपकुर मुरीजगों चाहर जडने इसकते हैं और को को